तो परफेक्ट ROLLING पर बेस्ट एक एग्जांपल करेंगे। इस एग्जांपल में हमें एक डिस्क दिया गया है, है ना। इस डिस्क का जो रेडियस है ये है वन मीटर और इसके टॉप मोस्ट पॉइंट पर एक फोर्स लगाया जा रहा है हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में, इधर के डायरेक्शन में फोर्स लगाया जा रहा है ट्वेंटी न्यूटन का। इस डिस्क का मास है टू के जी और इसको किसी रफ सरफेस पर रख दिया गया है, ठीक है। तो ये जो सरफेस है ये रफ है। हमें कैलकुलेट करना है कि इस डिस्क का एक्सेलरेशन कितना होगा और इस पर फ्रिक्शन कितना लग रहा होगा, है ना। Find acceleration of disc if it rolls without sliding. Also find friction force acting between disc and ground. तो इस केस में हम लोग क्या करेंगे कि सबसे पहले इस डिस्क का फ्री बॉडी डायग्राम बनाते हैं, है ना। तो फ्री बॉडी डायग्राम बनाने के लिए देखेंगे कि इसमें एक तो ट्वेंटी न्यूटन का फोर्स लग रहा है ऊपर से और एक फोर्स लगेगा नीचे की तरफ एम जी, दूसरा लगेगा ऊपर की तरफ नॉर्मल, ठीक, और एक आएगा फ्रिक्शन फोर्स। अब फ्रिक्शन फोर्स किधर लगेगा ये हमें नहीं पता। तो फ्रिक्शन फोर्स का जो डायरेक्शन है वो पता नहीं है, क्योंकि ये तो होता है स्टैटिक फ्रिक्शन। तो हम ऐसा करेंगे कि फ्रिक्शन फोर्स किधर भी मान लेते हैं। जब हमें फ्रिक्शन का डायरेक्शन पता नहीं होता तो फ्रिक्शन का डायरेक्शन किधर भी सरफेस के पैरेलल मान लेते हैं। उसको जब प्रॉब्लम को सोल्व किया जाता है तो सोल्व करने के बाद फ्रिक्शन का वैल्यू अगर पॉजिटिव आता है तो समझेंगे कि हमने जो डायरेक्शन सिलेक्ट किया था वो सही सिलेक्ट किया था। अदरवाइज क्या होता है कि उसका डायरेक्शन रिवर्स कर देंगे अगर फ्रिक्शन फोर्स का वैल्यू निगेटिव में आता है तो। मैग्नीट्यूड जो है वो फिर भी सही आएगा। तो इस बार हम लोग ऐसा मान लेते हैं कि जो फ्रिक्शन फोर्स है, है ना, वो फ्रिक्शन फोर्स लग रहा है पीछे, ऐसे मान लेते हैं। ये फ्रिक्शन फोर्स स्टैटिक है, अननोन है और इसका डायरेक्शन हमें नहीं पता, है ना। तो क्या करेंगे, अब इसका एक्सेलरेशन ए मान लेते हैं इधर और एंगुलर एक्सेलरेशन मान लेते हैं अल्फा क्लॉकवाइज डायरेक्शन में। तो इसका रोटेशनल इक्वेशन ऑफ मोशन अगर लिखेंगे तो सेंटर के अबाउट, जो डिस्क का सेंटर है, सेंटर के अबाउट TORQUE आएगा 20 into R clockwise plus friction का भी क्लॉकवाइज ही आएगा, friction into R is equal to I alpha. I लेंगे M R square by two into alpha, ठीक है। अच्छा, ट्रांसलेशनल इक्वेशन लिखेंगे, ट्रांसलेशनल इक्वेशन ऑफ मोशन। तो ये हो जाएगा एक्सेलरेशन का डायरेक्शन में फोर्स है 20 और ऑपोजिट में F is equal to mass into acceleration. और थर्ड जो है इक्वेशन लिखेंगे A is equal to alpha R. तो इन तीनों इक्वेशंस को हम लोग सोल्व करते हैं, है ना। सबसे पहले पहला इक्वेशन जो है उसको थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे। Twenty R plus F into R is equal to M R square by two into alpha. तो इसको M R square by two और अल्फा को ए बाई आर लिख सकते हैं इस थर्ड इक्वेशन से। तो twenty plus F is equal to M into A by two, है ना। ये जो पहला इक्वेशन था उसी से ये इक्वेशन आ गया, twenty plus F is equal to M A by two. और जो सेकंड इक्वेशन है यह है twenty minus F is equal to M A. अब इन दोनों को सोल्व कर देते हैं। सोल्व करने के लिए हम क्या करेंगे, ऐड कर देते हैं। तो ऐड करने से क्या होगा कि ये हो जाएगा एफ और एफ हो जाएंगे कैंसिल इस तरह से, तो आएगा इधर forty is equal to three by two M A, यानी थ्री बाई टू मास तो टू के जी है इंटू एक्सेलरेशन, तो एक्सेलरेशन आ गया forty by three metre पर सेकेंड स्क्वायर, ठीक है। अच्छा, अब इसी ए का वैल्यू किसी एक में रख देंगे, जैसे इस इक्वेशन में रख देंगे तो फ्रिक्शन निकल जाएगा। तो twenty minus F is equal to mass into acceleration forty by three. तो फ्रिक्शन फोर्स जो होगा यहाँ से यह आएगा twenty minus mass into forty by three, तो ये आ गया माइनस ट्वेंटी बाई थ्री, है ना। तो इसे हमें ध्यान देना है कि जो फ्रिक्शन फोर्स आया है वो आया है माइनस ट्वेंटी बाई थ्री, है ना। तो इसका मतलब ये हुआ कि friction force has magnitude, magnitude twenty by three newton, but direction is towards right. Right इसलिए क्योंकि यहाँ पर एक निगेटिव साइन है। निगेटिव साइन ये इंडिकेट करता है कि जो फ्रिक्शन का डायरेक्शन हमने सिलेक्ट किया था वो उल्टा डायरेक्शन ले लिया हमने, अपोजिट डायरेक्शन ले लिया है, इसलिए उसका डायरेक्शन हम रिवर्स करेंगे, लेकिन जो मैग्नीट्यूड आया है वो मैग्नीट्यूड बिल्कुल सही है, मैग्नीट्यूड इतना ही आएगा। तो ये हमें खास ध्यान रखना है कि जब हमें फ्रिक्शन का सही डायरेक्शन पता नहीं हो, है ना, रोटेशन में कई बार हमें सही पता नहीं होता है फ्रिक्शन का डायरेक्शन, तो सही पता नहीं हो तो कॉन्टैक्ट सरफेस के पैरेलल किधर भी फॉरवर्ड या बैकवर्ड डायरेक्शन में फ्रिक्शन ले लेंगे और इस तरह से इक्वेशन बनाएंगे। इक्वेशन बना करके सोल्व कर लेंगे। सोल्व करने के बाद अगर ये पॉजिटिव आता है साइन तो समझेंगे कि डायरेक्शन सही है, मैग्नीट्यूड तो सही आएगा ही, ठीक। अगर ये निगेटिव साइन आता है इसका मतलब ये हुआ कि हमने जो डायरेक्शन ले लिया था वो उल्टा ले लिया था फ्रिक्शन का, है ना। तो उसको बस क्या करना है, डायरेक्शन को रिवर्स कर देना है। सो एक्चुअली क्या होगा कि अगर ये डिस्क है तो अगर ये जो है इधर जा रहा होगा, मतलब इस पर 20 न्यूटन का फोर्स इधर लग रहा है और फ्रिक्शन फोर्स एक्चुअली में इधर लगेगा और ट्वेंटी बाई थ्री न्यूटन का लगेगा, है ना। तो अभी हमने लास्ट एग्जांपल में ये देखा कि ये जो डिस्क है, डिस्क के अगर टॉप मोस्ट पॉइंट पर फोर्स लगाया जाए, है ना, यहाँ पर हमने जो फोर्स लगाया था 20 न्यूटन का, तो फ्रिक्शन फोर्स जो है वो आ गया फॉरवर्ड डायरेक्शन में इधर, है ना। लेकिन अगर ऐसा हो, अगर हम फोर्स 20 न्यूटन का इधर लगाएंगे सेंटर पर, तो फ्रिक्शन फोर्स पीछे आ जाएगा इधर। तो इसका मतलब ये हुआ, ये भी हो सकता है, एक और देख लेते हैं। अगर ये फ्रिक्शन फोर्स, ये जो ड्राइविंग फोर्स है वो हो सकता है कहीं से हम नीचे से लगाएं, अगर यहाँ पर 20 न्यूटन का फोर्स लगाएंगे तो फ्रिक्शन फोर्स फिर से पीछे लगेगा। तो फ्रिक्शन फोर्स का जो डायरेक्शन है वो एक्चुअली में डिपेंड करता है कि हम कितनी हाइट पर ड्राइविंग फोर्स अप्लाई कर रहे हैं, है ना। Direction of friction force on a body, body means round body, in pure rolling depends on height at which driving force is applied, or simply we can say that it depends on height of point of application. It depends on height of point of application of driving force, है ना। तो अब हम ये पता करेंगे कि कितने हाइट पर फोर्स अप्लाई करने से फ्रिक्शन जो है वो अपना डायरेक्शन रिवर्स करता है। ठीक है, जैसा हमने देखा कि ऊपर लगाने पर, टॉप मोस्ट पॉइंट पर लगाने पर ये हाइट हो गया, यहाँ पर ये जो हाइट है ये इस केस में टू आर के इक्वल है, यहाँ पर जो हाइट है ये आर के इक्वल है, और यहाँ पर जो हाइट है वो आर से भी छोटा है, H is less than R, है ना। तो अगर फ्रिक्शन फोर्स हाइट पर डिपेंड करता है, फ्रिक्शन फोर्स का डायरेक्शन अगर हाइट पर डिपेंड करता है, तो हम कहाँ पर फोर्स लगाएँ जिससे कि फ्रिक्शन फोर्स जो है वो ज़ीरो हो जाए, है ना। फ्रिक्शन फोर्स हम देख रहे हैं कि हाइट के साथ में चेंज हो रहा है उसका डायरेक्शन, तो एक ऐसा पॉइंट तो होगा जहाँ पर फ्रिक्शन अपना डायरेक्शन रिवर्स करता होगा, एक ऐसा हाइट होगा जहाँ पर फोर्स अप्लाई करने से फ्रिक्शन फोर्स अपना डायरेक्शन रिवर्स करेगा, है ना। तो उस केस में क्या होगा कि फ्रिक्शन फोर्स ज़ीरो होगा वहाँ पर, है ना। तो वो हाइट हम लोग पता करने की कोशिश करते हैं। उसके लिए हम लोग एक डिस्क का ही एग्जाम्पल लेते हैं। ये हो गया डिस्क, और इसका सेंटर जो है ये मान लेते हैं यहाँ पर है, ठीक। तो ये सेंटर हो गया, और ऐसा मानते हैं कि हम लोग जो फोर्स इस पर अप्लाई करेंगे, ये फोर्स का हाइट हो गया ग्राउंड सरफेस से, ये ग्राउंड सरफेस है, तो ग्राउंड सरफेस से एच हाइट पर हम लोग फोर्स अप्लाई कर देते हैं।
ये हाइट मान लिया एच, इसका रेडियस है आर, है ना। तो अभी हम लोग क्या करेंगे कि अभी तो फ्रिक्शन का डायरेक्शन हम जनरल केस ले रहे हैं, तो फ्रिक्शन मान लेते हैं कि इसमें पीछे लग रहा है, है ना। ऐसा मान लेते हैं कि जो फ्रिक्शन फोर्स है वो बैकवर्ड डायरेक्शन लग रहा है इधर, ये हमने फ्रिक्शन ले लिया। तो इसका जो एक्सेलरेशन आएगा वो कहीं इधर आएगा और एंगुलर एक्सेलरेशन आएगा ऐसे। तो इसका ट्रांसलेशनल इक्वेशन लिखेंगे पहले, translational equation of motion, है ना। तो ये आएगा capital F minus friction force is equal to mass of disc into acceleration, है ना। अच्छा, और फिर इसका लिखेंगे rotational equation of motion. तो रोटेशनल इक्वेशन हम लोग क्या करते हैं कि इसी सेंटर के अबाउट इसको एक्सिस मान लेते हैं। तो सेंटर के अबाउट जो है TORQUE लगेगा फोर्स का F into H minus R, है ना, H minus R clockwise direction में TORQUE लगेगा। और फिर फ्रिक्शन का TORQUE भी इस सेंटर के अबाउट क्लॉकवाइज डायरेक्शन में लगेगा, वो हो जाएगा एफ इंटू आर, और ये हो जाएगा आई इंटू अल्फा, मतलब कि M R square by two into alpha, ठीक है। तो ये फर्स्ट इक्वेशन और ये सेकंड इक्वेशन। सेकंड इक्वेशन को थोड़ा सा सिंप्लीफाई करेंगे, हम लिखेंगे F H minus F R plus F R into M R square by two into, चूँकि परफेक्ट ROLLING हो रहा है तो अल्फा को हम लोग लिख सकते हैं ए बाई आर, है ना। Due to perfect rolling A is equal to alpha R. तो इसको सिंप्लीफाई करने से ये हो जाएगा equation M A R by two.
और इसको ऐसे लिखा जा सकता है F H by R minus F plus friction force is equal to M A by two. ठीक है, यही इक्वेशन से ये आ गया। तो अब क्या होगा कि ये तो सेकेंड ये इक्वेशन है, थर्ड इक्वेशन लिख देते हैं इसको, और ये फर्स्ट इक्वेशन, इनको हम लोग सोल्व करते हैं। F minus F is equal to M A, है ना। तो ये फर्स्ट इक्वेशन था, इनको सोल्व करने से हम लोग क्या कर सकते हैं, ये फ्रिक्शन जो है कैंसिल हो जाएगा, तो बचेगा ये फ्रिक्शन कैंसिल हो गया, ये एफ भी कैंसिल हो गया, तो F H by R is equal to three M A by two, मतलब ए का जो वैल्यू आया two F H by three M R. ये तो एक्सेलरेशन आ गया, है ना। अगर एक्सेलरेशन का वैल्यू फर्स्ट इक्वेशन में रख दिया जाए इसमें, तो फ्रिक्शन फोर्स भी निकाल सकते हैं, है ना। तो रख करके हम लोग देखते हैं। तो फर्स्ट इक्वेशन में F minus F is equal to M into A, two F H by three M R, तो ये क्वांटिटी हो जाएगा two by three F H by R, है ना। तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि F into one minus two by three H by R is equal to friction force. यहाँ से फ्रिक्शन फोर्स का वैल्यू ये हो गया, है ना। Friction force, friction force will be zero when 1 minus 2 by 3 h by r is equal to 0, means h is equal to 3r by 2, है ना। तो इससे ये प्रूफ होता है कि अगर जो डिस्क है, यहाँ से समझें, ये जो डिस्क है अगर ये हाइट थ्री आर बाई टू हुआ तो फ्रिक्शन फोर्स जो है वो ज़ीरो हो जाएगा, है ना। ऐसे समझेंगे कि अगर ये जो फोर्स है, ये फोर्स जो हमने एफ लगाया है, अगर ये फोर्स थ्री आर बाई टू पर लगेगा तो फ्रिक्शन फोर्स जो है वो हो जाएगा ज़ीरो, है ना। अच्छा, अगर ऐसा हुआ कि जो फोर्स है उसका जो हाइट है ये greater than three R by two हुआ तो फ्रिक्शन फोर्स आगे की तरफ लगेगा। अच्छा, अगर इस डिस्क पर जो फोर्स है ये फोर्स का जो हाइट है एच, अगर ये less than three R by two हुआ तो फ्रिक्शन फोर्स पीछे की तरफ लगेगा, है ना। तो तीन केस हम लोग देख सकते हैं। केस क्या है, एक तो ये केस हो गया। इस केस में क्या है कि अगर फोर्स को थ्री आर बाई टू से नीचे हाइट पर लगाएँगे एफ को तो फ्रिक्शन फोर्स बैकवर्ड डायरेक्शन में लगेगा। ठीक, अगर ये हाइट जो है, अगर इस हाइट को थ्री आर बाई टू से बड़ा कर देंगे तो फ्रिक्शन फोर्स आगे लगेगा। यानी अगर एच का value exactly three R by two हो, exactly three R by two होगा तो फ्रिक्शन फोर्स ज़ीरो हो जाएगा। ठीक है, तो ये हमने डिस्क के लिए कैलकुलेट किया, ये हम लोग किसी भी जनरल बॉडी के लिए कैलकुलेट कर सकते हैं। किसी भी राउंड बॉडी के लिए, फॉर ए राउंड बॉडी, कोई भी राउंड बॉडी हो जिसका रेडियस हमने ले लिया है आर, और इस पर हम जो फोर्स लगाएँगे, फोर्स अप्लाई करते हैं यहाँ से एच हाइट पर, है ना। ये जो हाइट है इसको ग्राउंड से एच हाइट पर अप्लाई करते हैं। इसमें ग्राउंड है, रफ है, लेकिन इसमें फ्रिक्शन फोर्स नहीं लगेगा, है ना। इसमें फ्रिक्शन फोर्स हमें ज़ीरो करना है। तो क्या करेंगे कि अभी फ्रिक्शन फोर्स हमें हम लोग अप्लाई कर देते हैं और बाद में उसको ज़ीरो कर देंगे। हमने फ्रिक्शन अभी मान लिया कि फ्रिक्शन जो है वो बैकवर्ड डायरेक्शन में इस तरह से लग रहा है। तो इसका translational इक्वेशन लिखेंगे और ROTATIONAL इक्वेशन भी लिखेंगे। सबसे पहले ROTATIONAL equation of motion लिख लेते हैं, है ना। तो rotational इक्वेशन ऑफ मोशन में हम लोग क्या करते हैं कि ये जो पॉइंट है, जो पॉइंट ऑफ कांटेक्ट है, इसको एक्सिस मान लेते हैं, मान लेते हैं पॉइंट ए है, ठीक है। तो torque about A is F into H, जो ये वाला फोर्स होगा उसी का TORQUE आएगा। फ्रिक्शन का TORQUE जीरो, एम जी का TORQUE जीरो और नॉर्मल का TORQUE जीरो, है ना। तो ये TORQUE आएगा is equal to moment of inertia about A into alpha, है ना, ये होना चाहिए। और इसको हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं, जो आई ए है इसको एक बार ऐसे समझते हैं, आई सी एम, ये जो सेंटर ऑफ मास है, I C M plus M R square, ऐसे लिख सकते हैं इंटू अल्फा। तो आई सी एम जो है वो उसको लिखा जाएगा M K C square, K C means radius of gyration about centre of mass plus M R square into alpha, ठीक। अब जो अल्फा है, चूंकि परफेक्ट ROLLING हो रहा है, तो M K C square plus M R square, alpha को ए बाई आर लिख सकते हैं for perfect rolling. Perfect rolling के लिए अल्फा जो होगा ए बाई आर हो जाएगा, है ना। तो यहाँ से अपना जो इक्वेशन है F H is equal to M A by R into K C square plus R square. तो ये पहला इक्वेशन हो गया। अच्छा, rotational इक्वेशन ऑफ मोशन अगर इसको लिखेंगे तो रोटेशनल तो हो गया, हम लोग ट्रांसलेशनल इक्वेशन ऑफ मोशन लिखेंगे। ट्रांसलेशनल इक्वेशन ऑफ मोशन तो ये आ जाएगा। अगर फिगर देखें तो एक्सेलरेशन की तरफ एक फोर्स लग रहा है कैपिटल एफ और अपोजिट डायरेक्शन लग रहा है फ्रिक्शन, तो minus F is equal to mass into acceleration, है ना। तो एक इक्वेशन अपना ये आया और दूसरा इक्वेशन जो है वो ये आया। इन दोनों को सोल्व करके हम लोग एफ फ्रिक्शन का वैल्यू निकालेंगे। तो यहाँ से फ्रिक्शन जो आएगा वो होगा F minus M A, F minus M into ए का जो वैल्यू है इस इक्वेशन से कैलकुलेट करके इसमें रख देते हैं, है ना। तो इस इक्वेशन में, ये जो इक्वेशन है इसमें से ए का वैल्यू हम लोग निकालेंगे तो ये कुछ ऐसा आएगा, F into H into R divided by M into K C square plus R square, है ना। ये हो गया ए का value is equal to M into is equal to M हो गया है तो, है ना। तो अब इसको थोड़ा सिंप्लीफाई करेंगे, एम और एम कैंसिल हो जाएगा और इसमें से एफ को कॉमन ले लेंगे तो बचेगा one minus H into R by K C square plus R square. ये हो गया फ्रिक्शन, है ना। फ्रिक्शन फोर्स हम लोग जीरो करना चाहते हैं। ये जीरो कब होगा? जब one minus H R by K C square plus R square ये हो जाएगा जीरो, है ना। तो इसका मतलब हुआ कि जो एच का वैल्यू होगा वह K C square plus R square divided by R. तो हम ये कह सकते हैं कि इतनी हाइट पर अगर फोर्स अप्लाई करेंगे तो फ्रिक्शन फोर्स जीरो होगा, है ना। If height h is greater than kc square plus r square by r, then friction force acts in forward direction. Forward direction का मतलब हुआ कि जिधर जो है हम लोग फोर्स लगाएंगे उधर ही फ्रिक्शन फोर्स भी आएगा, है ना। और if h is less than kc square plus r square by r, then friction force will act in backward direction. तो बैकवर्ड डायरेक्शन का मतलब हुआ कि अगर हम लोग फोर्स जो है वो इस हाइट से नीचे लगाएंगे तो फ्रिक्शन फोर्स उसके अपोजिट डायरेक्शन में लग जाएगा।
तो अब हम एक नया कॉन्सेप्ट सीखेंगे। इस कॉन्सेप्ट को समझने के लिए हम लोग क्या करते हैं कि एक डिस्क ले लेते हैं, ठीक है। ये जो डिस्क है ये ग्राउंड सरफेस पर परफेक्ट रोलिंग कर रहा है, है ना, ग्राउंड सरफेस पर परफेक्ट रोलिंग कर रहा है। अब इसका जो सेंटर ऑफ मास है इसको कुछ वेलोसिटी दिया गया वीसीएम और साथ में एंगुलर वेलोसिटी जो है ओमेगा है, ठीक। अच्छा, कोई इस पर फोर्स लग रहा होगा जिसके कारण से इसके सेंटर ऑफ मास के पास एक एक्सेलरेशन है एसीएम और एंगुलर एक्सेलरेशन जो है वो है alpha. This disc is rolling without sliding. तो अगर ये परफेक्ट रोलिंग कर रहा है तो इस डिस्क के ऊपर ऐसे कई सारे पॉइंट्स हैं जिनके एक्सेलरेशन हमें कैलकुलेट करना है। जैसे एक टॉप मोस्ट पॉइंट है ए, एक पॉइंट हो गया ये बी, लोअर मोस्ट पॉइंट है सी और एक पॉइंट और है डी, है ना। तो we have to find the acceleration of points A, B, C and D. ठीक, तो ये चार पॉइंट्स के जो है हमें एक्सेलरेशन फाइंड करना है, ठीक है। तो जैसा कि हम लोग जानते हैं कि अगर कोई राउंड ऑब्जेक्ट परफेक्ट रोलिंग कर रहा हो, है ना, तो अगर ये परफेक्ट रोलिंग कर रहा है और इसके पास सिर्फ सेंटर ऑफ मास को वेलोसिटी दी गई है वीसीएम, एंगुलर वेलोसिटी इसका है ओमेगा, तो जितने भी पॉइंट्स होते हैं, है ना, जितने भी पॉइंट्स होते हैं उनका सेंटर की तरफ सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन होता है ओमेगा स्क्वायर आर।
ये जो पॉइंट है इसका भी एक्सेलरेशन होगा omega square R, lower most point का भी ओमेगा स्क्वायर आर, और यहाँ जो पॉइंट है इसका भी एक्सेलरेशन ओमेगा स्क्वायर आर होगा। ठीक है, ये तो तब हो गया जब इस ऑब्जेक्ट को सिर्फ वेलोसिटी दिया गया हो, कोई फोर्स नहीं लग रहा हो। वेलोसिटी है वीसीएम, एंगुलर वेलोसिटी है ओमेगा, और कोई फोर्स नहीं लग रहा है, तो ये एक्सेलरेशन होता है। ऐसा हमने पीछे कॉन्सेप्ट में सीखा। ठीक है, अब इस क्वेश्चन में दिया गया है कि इस डिस्क के पास एक एक्सेलरेशन भी है एसीएम और एक एंगुलर एक्सेलरेशन भी है अल्फा। तो अब ये दोनों एक्सेलरेशन का भी पार्ट जो है इसमें काउंट होगा। तो जैसे हम बात करें टॉप मोस्ट पॉइंट की, तो टॉप मोस्ट पॉइंट पर जो वेलोसिटी आएगा अब वो आएगा A C M plus alpha into R. ठीक है, अच्छा जो ये वाला पॉइंट है इसके पास भी इधर एक्सेलरेशन आएगा ए सी एम और नीचे की तरफ आएगा अल्फा आर। जो लोअर मोस्ट पॉइंट है इसका इधर ए सी एम और इधर आएगा अल्फा आर। अच्छा, जो ये पॉइंट है इसके पास तो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में ही आएगा ए सी एम, लेकिन टेंजेंशियल डायरेक्शन में आएगा अल्फा आर। ठीक है, तो हमें पॉइंट्स दिए गए थे ए, बी, सी और डी। तो अगर इनके एक्सेलरेशन निकालने हो तो हम लोग क्या करेंगे, to find the acceleration of point A, point A का एक्सेलरेशन फाइंड करना हो तो हमें क्या करना चाहिए, ये है A C M plus alpha R और ये है ओमेगा स्क्वायर आर, इन दोनों का रिजल्टेंट निकालना चाहिए, है ना। तो A C M plus alpha R whole square plus omega square R का होल स्क्वायर और इसका रूट। इसी तरह से अगर पॉइंट बी का एक्सेलरेशन कैलकुलेट करना हो तो क्या करेंगे, ए सी एम और ये ओमेगा स्क्वायर आर दोनों का रिजल्टेंट आएगा हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में A C M minus omega square R. ठीक, और एक और एक्सेलरेशन है टेंजेंशियल अल्फा आर, तो इन सब का रिजल्टेंट निकालना है हमें। तो ये हो जाएगा अल्फा इंटू आर का होल स्क्वायर और इसका रूट। अगर आते हैं पॉइंट सी का एक्सेलरेशन निकालने के लिए तो देखेंगे ए सी एम और अल्फा आर का रिजल्टेंट हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में आएगा A C M minus alpha R whole square plus एक सेंट्रिपेटल एक्सेलरेशन है omega square R whole square इसका रूट। इसी तरह से एक और पॉइंट है अपने पास जो डी है पॉइंट, है ना, ये पॉइंट डी है। तो इसमें हॉरिजॉन्टल में दो एक्सेलरेशन है, ए सी एम और ओमेगा स्क्वायर आर, इनका रिजल्टेंट निकालेंगे, फिर अल्फा आर भी है एक, तो ये आ जाएगा फाइनली डी का acceleration A C M plus omega square R का whole square plus alpha R का होल स्क्वायर का रूट। ठीक है, तो इस तरह से इस डिस्क के ऊपर कोई भी पॉइंट होगा, है ना, कोई भी पॉइंट होगा तो उसका एक्सेलरेशन जो है वो कैलकुलेट किया जा सकता है। जैसे सपोज एक पॉइंट हम ले लेते हैं यहाँ पर, यहाँ पर कोई पॉइंट ले लेते हैं, है ना। अब ये जो पॉइंट होगा इस पॉइंट के पास भी कई तरह के एक्सेलरेशन होंगे। एक तो सेंटर की तरफ आएगा ओमेगा स्क्वायर इंटू आर, अगर ये आर रेडियस के सर्किल में घूम रहा है तो, ठीक है। अच्छा, टेंजेंशियल एक्सेलरेशन आएगा अल्फा इंटू स्मॉल आर, और एक एक्सेलरेशन सेंटर ऑफ मास का है ए सी एम। तो ये जो तीन एक्सेलरेशन हमने लिखे, ये ए सी एम, ये अल्फा आर और ये ओमेगा स्क्वायर आर, इन तीनों का रिजल्टेंट निकाल करके उस पॉइंट का भी एक्सेलरेशन कैलकुलेट किया जा सकता है। ठीक है।